नवस्कार मित्रो आजना वर्च्यूल क्लास रूम ट्रेनिंग सेसर महुं आपनू स्वार्दिक स्वागत करूछू आजे ITI अंतरगत चालता RFM ट्रेड ना अभ्यास क्रम मा आवता लेशन कोल्ड स्टोरेज प्लांट वीशे अपड़े तालिम से मार्ग दर्शन आपीश जेमा गोल्ड स्टोरेज ले आजना युगमा खुबज जरूरी बनेल छे क्येम के जेमा रेफ्रिजेशन अने एर कंडिशनिंग मानवी ने अनुकूर वातावान बक्षवानी साथो साथ तेमनी तमाम जरूर्यातों संतोस्वा अव नवी सुविधाव उपलब्द करी छे खाध्य पदार्थो फड़ फड़ादी साखबाजी मास मची वगेरे ना जंगी जथ्थाने अमूक निष्चित समय करतो वदू समय सुधी राखवाती तियो बगडी जाएचे अने दुरगंज मारवा लागेचे आवा पदार्थो लाबा समय सुधी सामाने रिते सामान्य तापमाने रही सकता न थी आम आ रिते खाध्य चीजो नो बगार थाए छे आम न थाए ते माटे अने दरेक पदार्थ खाध्य चीजो नो लाबा समय सुधी एवी ने एवी शाची विशकाय ते येतु थी स्टोरेज नी रच्छना करवा में आवेल छे。 कोल्ड स्टोरेज सवाने रिते आम तो मोट्टा यहनु जे स्वरूबचे ते खूबज मोटु जे अपणे फ्रीज करता पन सवाने रिते अत्यारे नाना अवा अवेलेबल होई छे अने रचना पण एरते करवामा आवेली छे जना अंदर आपडे बदीज वस्तू मतलब फड़ फड़ादी साकबाजी आने बेवरेज पण आपडे प्रिजर करी शक्किये छे स्लाइड मा बताया मुझब यनी रचना आ मुझब होई छे जे मा बदीज वस्तू प्रिजर करवामाटे ना रेक्स पण पण पनावेला होई छे कोल्ड स्टोरेज मा यना अंदर एर सर्कुलेशन पाण चित्रमा दर्शावे मुझब थाए छे यने बदीज वस्तू ने योग्यत आपमाने टेंपरेचर मतलब मेंटेन करी शकाए छे ते आ स्लाइड मा बतावे मुझब ते केडानू स्टोरेज करेलू छे जे मा आ बदती यने स्टोर करवामा आवे छे कोल्ड स्टोरेज मोटी मतलब मोटो प्लांट मा इरेक्शन मा आप अकृती मा दर्शावे मुझब होई छे अन्दन रूम नी स्लाइड छे कंस्ट्रक्शन रचनानी द्रस्टी जुईए तो कोल्ड स्टोरेज ले रेफ्रिजेरेटर नू राक्षाशी स्वरूप काण के फ्रीजमा कर्वप्रास मा पूर्ती थोड़ी गज वस्तुओनो समावेस करवामा आवे छे जारे कोल्ड स्टोरेज मा व्यपारिक दोरणे मोटा जत्ता मा वस्तुओनो समावेस करवामा आवे छे दरेक प्रकार ना खाद्य पदार थो फड़़डादी साकबाजी मास मच्ची वगिरे सीजन मा खुब वजारे प्रमाण मा उपलब्द होई छे परन्तु सीजन पूरी धता ते अप्राप्य बनी जाए छे आम न बने अने खाद्य पदार थो बारे मास मडी रहे ते माटे कोल्ड स्टोरेज मा राखवामा आवे छे माखन गी वगेरे नो पन कोल्ड स्टोरेज मा लामा समय सुदी संग्र करी शकाए छे खासकरी ने दरेक चीजों माटे अलग-अलग प्रकार्ना कोल्ड स्टोरेज उभा करवामा आवे छे कोल्ड स्टोरेज नि रचना फ्रीज जेवीज हुआ छे फ्रिजनी माफक कोल्ड स्टोरेज माँ पण वेपर कॉम्परेशन रेप्रिजिशन सिस्टम नो उप्योग करवा माँ आवे छे तेना मुख्य भागो मां कॉम्परेशर, कंडेंसर, रिसीवर, एक्स्पांशन वाल, युओ अफ्रेटर अने एक्कुमिलेटर नो समावेश थाए छे कॉम्परेशन नी क्यापेशिटी कोल्ड स्टोरेज नी साइज तता तेना लोड पर आधार रागे छे वारमवार उगाड बंधता कोल्ड स्टोरेज ने वधू कैपेशिटी वाडा कॉम्परेशन नी चरूरियात रहे छे कोल्ड स्टोरेज ना मुख्य भागो अने कंड्रोलस नू कारिय आ प्रमाणे छे कॉम्परेशर तो लो प्रेशर अने लो टेम्परेशर वाडा सुपरीटेट रेफ्रिजरंट ने कॉम्परेश्ट करी हाई प्रेशर अने हाई टेम्परेशर वाडो बनावे छे कंप्रेशर मोटर ते कंप्रेशर ने गती आप्पानू काम करे छे ત્રિડ નંરે હાઈપરેશર ગેજ તે શીસ્ટમનુું ડિષર પ્રિશર બતાવે છે लो प्रेशर गेज ते सिस्टम नुँ सक्षान प्रेशर दसावेचे ओईल सेपरेटर ते डिस्टार लाइन मा रहेजनर शाते रहेल ओईलने दूर करेचे चार्जिंग वाल तेनी मदथ hosts सिस्टम मा गेस चार्ज करी शकाएचे लिक्विड लाइन तेनी मदत्ती सिस्टम ने पंडाउन करी सकाई छे परजींग वाल तेनी मदत्ती सिस्टम मा रहेल नोन कंडेंसेबल गैस ने दूर करी सकाई छे नौ मा नम्बरे ओईल ड्रेंग पपलक तेनी मज़त थी ओईल सेप्रेटर मा रहेल ओईल ने ड्रेन करी सकाएचे प्रेशर रिलिफ वाल ते खंडें सर्मा प्रेशर वधी जाये त्यारे वजारानू प्रेशर ने रिलेज करी सुक्षान थतु अटकावेचे या 11 मा नंबरे एलाराम बेल येले कोल स्टोरेज रूम मा कोई व्यक्ति फसाई जाए त्यारे त्यारे त्यानों उप्योग करी सकाए छे आम कंप्रेसर वी से अपड़े कंप्रेसर नू कारिये प्रेसर डिफरंस उत्पन करवानू छे तो येना बिजो नंबर नूँ जे कंडेंसर छे एकंडेंसर नू काम चे एकंडेंसर करे जे मतलेब के हाई प्रेसर हाई टेंप्रेचर वेपर रेफ्रिजरंट कंडेंसर मा दाखलत तो तेया हवा अथ्वा पाणिना माध्यम न संपर्क मा आवता ते वेपर रेफ्रिजरंट प्रवाई स्वरुप मा रुपांतर पामे छे त्यार बाद ते रिसीवर मा जाये छे अने त्यां रिसीवर मा रिसीवर थाई त्यां थी स्टोरेज मतलब थाई अने जरुरियाद मुझब त्यां लिक्विड लाइन मारफदे एक्सपांशन वाल मा दाखल दाई छे एक्सपांशन वाल मा प्रेशर घटत त्यानू उतकलन मिंदू निचू जाये छे जेना प्रेणा में त्यां प्रेशर ड्रॉप थतो उतकलन मिंदू निचू जावाना कारणे अने जेवु इवपरेटर मा दाखल थाशे त्यारे त्यां इवपरेटर मा मुझेली वस्तुव म गर्मी सोसी लई ते पाचो लिक्वीड लो प्रेशर लो टेंप्रेचर वेपर एफ्रिजरंट मा रुपांचर पाम से अने जे कहीं पदार्थ खाद्य पदार्थ हो के खोराक मुकेलो चे इवाप्रेटर मा मतलब के जे स्टोरेज मा ते पदार्थ ने ठंडो बनावे चे अन आम एपर रेफ्रिजरंट पाचो सक्सल नाइन मार्फदे तंप्रेशर मा दाखल धाये चे अने अवीरत पने रेफ्रिजेशन साइकल चालू रेत अंते कोल्ड स्टोरेज मा मुकेली वस्तुबो एना जरूरी ताप माने जरूरी मतलब के नक्की करेला ताप माने टेमपरेचर जाडवे चे, आम सतत आ प्रक्रिया चालू रे चे अने टेमपरेचर मेंटें थाई चे कोल्स्टोरेज प्लांट में जुदावदा कंट्रोस नो पन प्योक करवाम आवे चे जे आ प्रमाने चे लिक्वीड फ्लो कंट्रोल Liquid Flow Control ए Throtling Device छे जे सिस्टम मा लोडने अनुरूप रेफरीजरंड ने कुलिंग कोईल मा मुकलवानु कार्य करेज़े कुलिंग कोईल मा लोडने अनुरूप रेफरीजरंड ना सपलाई नी बदगट आ डिवाईस द्वारा ठाये छे थर्मोस्टेटिक एक्सपांज जनवाल, आटोमेटिक एक्सपांज जनवाल, फ्लोट वाल वगेरे लिक्वीड फ्लो कंट्रोल उधाराण छे त्याने थ्रोटलिंग डिवाइस तरीके पांड उलखवामा आवे छे टेंप्रेचर कंट्रोल, मतलब के को सोरेदना रूम जरूरी टेंप्रेचर आवी जाए, त्यारे प्लांटने चालू राखवाती टेंप्रेचर निचु जाए छे अने इलेक्ट्रिक पावर कंजप्षन वदे छे, आथी इच्छीत तापमाने लेवले प्लांटनों कुलिंग आवी जाए, त्यारे प्लांट बंद करवानी रित खुब शरड छे त्याना थी विरुद्ध ज्यारे इच्छीत तापमान लेवल करता टेंप्रेचर उचु जाए त्यारे प्लांटने चालू करवानी ज़रुयात उभी थाए छे आ कारिये थर्मो स्टीट द्वारा करवामों आवे छे, आम थर्मो स्टीट ए टेंप्रेचर कंट्रोल तरीके काम करे छे तीजु छे हिमीडिटी कंट्रोल, जेमा हिमीडिटी कंट्रोल मतलब के भेज़नू प्रमान जड़वाई रेव जोईए कोल्प स्रोयज प्रांड मा जुद्याउधा खाद्य पदार्थो नो शंग्र करवामा आवे चे आधी खाद्य पदार्थोने साचावा माटे जाडवी राखवा माटे युमिडी स्टेट नो उपयोग करवा मावे छे जे कोर्ट सोरेज नी अंदर करेलो होई छे च्वथा नम्बरे सेफ्टी कंट्रोल्स नो पन खास करेने उपयोग करवा मावे छे जेम के हाई प्रेसर कंट्रोल्स तरीके उड़कवा आवे छे दिस्टार लाइन पर करवा मावे छे ते सिस्टम ना डिस्टार्ज प्रेसर पर कारिया करे छे डिस्टार लाइन नो प्रेसर सेट करेल प्रेसर करताव वदे त्यारे आज स्वीच कोंटेक्ट ओपन थाई जाए छे परे नामे कोंप्रेसर ने मर्थो पावर सपलाई बन थ आधी कॉंप्रेशर बन थाई छे बिजा नम्बरे लो प्रेशर कंट्रोल ए पन आज स्वीच सिस्टम ना सक्षन अथवा तो यो अप्रेटर प्रेशर पर कारिय करे छे जयरे सिस्टम नो शक्षन प्रेशर सेट करेलın प्रेशर करता हो निचू जाए त्यारे लो प्रेशर स्विच ना इलेग्रिकल कॉंटेक ओपन थाई आथी कॉंप्रेशन ने मरतो पावर सप्लाई बंध हता्यप घड स inter所以 आम सिस्टम नी नियत करेला प्रेसरे पोद पोदानु कारिये स्वतंतर रिते करे छे कोल्ड स्टोरेज माँ खोराक नी जानवनी ए बहुत महत्वनों छे जेमा खास कोई पाण पदार्त नुँ विटामीन सी तापमान वधारवाथी के गटाडवाथी नास पामे छे आथी विटामीन सी नी जाडवनी माटे रेफ्रिजेशन सिस्टम नो उप्योग करवाम आवे छे जेती विटामीन सी जडवाई रहे छे औने खाद्य पदार्त नो स्वाध पणे नो एच रहे छे खादे पदार्तों मां रहेला विटामीन अन्य कोई वस्तुओं साथे भड़ी जई नास पामेचे आती खादे वस्तुओं ने ठंडी राखती वक्ते अने तेने पकवती वक्ते पाणीनू प्रमाण उच्छा मोचू हव जुए चीरों सेंडिकरेट ताप मांने खाद पदार्तोंने बगड़ता जिवानों नुरुत्यू पामेचे परन्तु साखबाजीना जिवानों मां आम थतु नथी आती ते साखबाजी पर विनासक असर करी तेने बगड़ी नाके छे आ कारण दी तेने गरम पाणी के वेता पाणी मां एक्थी चार वार धो सुदी धोई ने साप करवामा आवे जे मतलब के साखबाजीना जे प्रिजर्व करू होए तो तेमा भेजनू प्रमाण जाडवी राकू बगव खुब जरूरी जे माटे एने ब्रिजर करता प्याला एक्थी चार वार एने धोवामा आवे जे जो तेने प्लास्टिक ने थेलियो मां पेक करीने राखवामा आवे तो फड़ों ने साखबाजी सारीरीते सचवाही रह जे आने घणा लामा समया शुदी तेने जाडवी सकाए जे माचलियोने कोर्स्टोयतों मुकता पेलो तेना पर मिठु छाटवा मा आवे छे त्यार बाद तेने डब्बावों म के खोखावों मा फिट करी तेना पर ब्राइन स्प्रे अतवाद वर ब्लास्ट करी त्यानू तापमान एटलू घटाडी देवामा आवे छे के त्यानी उपर बरप जामवाला लागे छे त्यार बाज माचलेयोंने दबावमां के खोखावमां थी काडी ने कोर्स्ट्रोयद में मुकी देवामां आवे छे आम करवाथी यहनू खुबाज निच्चू तापमान ओवाना कारने ए लामा समय सुधी प्रिजर्व थाई सके छे कोर्स्ट्रोयद नू तापमान जीरों सेंटिक्रेट नी आसपास राखवमां आवे छे आम आरीते साचवमां आवता मास मच्छी ने घणा लामा समय सुधी इज अवस्था मां राखी सकाई छे कोर्स्ट्रोयद मां ना जे कंस्ट्रक्शन नी अंदर एक इंसुलेशन आप वाल इन कोर्स्ट्रोयद ए बहु महत्वनी वस्तू क्येम के अंदर थी अंदर नी ठंडक बहार न चाली जाए और बहार न जे गरम हवा अंदर न आवी साए तेटला माटे कोर्स्ट्रोयद नी दिवालने इंसुलेशन खुबज महत्वनी वस्तू से जेमा कोर्स्ट्रोयद मा बहार नी गरम हवा अंदर दाखल न थाए और अंदर नी ठंडी हव बहार न जै सकेते माटे कोल सुरेदनी वधित दिवालोंने सम्पूर्ण पणे उस्मानी अवहाक बनावाम आवेचे। त्याने इंसुलेटेट करवामा आवेचे। त्यानी जाडाई पनाशरे चार इंच जेटली राखवामा आवेचे। लॉस ओप मुईस्चेर बेजनों गटाडों थाएचे। जारे कोल सुरेद माँ उपरिक्त खाद पदार्थों राखवामा आवेचे त्यारे आपदार्थों माँ ती अमुक चोकस बेजनों सोसन थाएचे। खाद पदार्थों मा रहेल आ बेज इवोपरेटर द्वारा आवामा वड़ी जाये। प्रणा में बेजना आ गटाडाडाती खाद पदार्थों मा ताजगी रहती नथी। आ मुस्केली थी बचवा माटे अपेक्षित आदरता धैट मींस का रिलेटी हुमीडिटुनू प्रमाण वधारे राखवामा आवे छे। बिजाना मरे केमिकल चिंजिस्ट पन थता होई छे। अमुक लाबा समय सुद्पची खाद पदार्थों मा रहेल विटामिन नू ऑक्सिडाइजेशन थवा लागे छे। तीजो प्रस्थन एक स्वशन परिवर्तन मतलब रैस्पाइरेशन सेंजिस थाई छे। मतलब के जे कई पदार्थों वस्तू मुकेली जे त्यां एक भी जाव उपर रहेली होई तो त्यां हवानू मतलब सुझे के पुरे पुरू डिस्ट्रिविशन थतू नौ वाना कारने स्वशन परिवर्तन जेम के खाद पदार्थों खास करीने सागबादी पढ़पढदी वगेरे ना ना कोशो ना बनेला होई छे आ कोशो स्वशन दर्मियान ओक्सीजन गराण करे छे औने कार्बन डायोकसाइड नो निकाल करे छे परनतु कोल्ड स्टोरेद में एक जग्याये वधारे जत्ता में भरी राकेल सागबादी के फढ़वना स्वशन लिदे स्योटू नू प्रमाण वत्तू जाई थे प्रणा में आपनने ताजा अने स्वश्ट फढ़व अने सागबादी मढ़ी सकता न थी एक जकल्ड स्टोरेद में तमान प्रकार नी चीज़ वश्थोव एक साथे राख्वा माँ आव थी नधी खान के प्रत्यक चीद वस्तुवने साचाव मांटे जुद्याजा तापमान नी जरूर पड़ेशे। खान के प्रत्यक चीद वस्तुवने साचाव मांटे जरूर पड़ेशे। सुका पड़ार्थो मांटे बेजनू प्रमान बहुँ अचुँ ताथा बीना पड़ार्थो मांटे बेजनू प्रमान वधु राखवा मावेशे। जेम के मास माटे बेजनू प्रमान 10%, इंडा माटे बेजनू प्रमान 85-90% अने सागबाजी तता भड़ो माटे बेजनू प्रमान लगबग 85% हो जरूरी छे। आरेते एक सर्खी आध्रता वणा पड़ार्थ ने पन एक कोल स्टुरेज मां राखी सकाई। तापमा टाइप स्वाप कोल स्टोरेज जमा कोल स्टोरेज ना पन प्रकार लगबग त्रण मुख्या त्रण प्रकार पाड़वा महावे छे जे नीचे मुझे अब जे टेम्पररी कोल स्टोरेज टेम्पररी कोल स्टोरेज मतलब के त्यानू एक फी एक ब्य दिवस अथवा तो वदू वदू पंदर दिवस चुदी रसाच भी रखाए तिवा स्टोरेज ने टेम्पररी कोल स्टोरेज क्यावा महावे छे एलमन्द टेंपररी कोर्ष रोयज मा उच्छा समय माटे वस्तू ओने साचावाम आवेशे आ प्रकार ना कोर्ष रोयज नू तापमान माईनस 12 सेंटिग्रेट थी माईनस 13 सेंटिग्रेट जेटलो वहाई छे परन्दु सामा नेरेते तेनु तापमान मायनस सत्तर सेंटिग्रेट जेटलू राखवाम आवेशे आ प्रकारना कोल्ड स्टोरेज माँ खादे पदार्थोने एक ब्या दिवस माटे के कठवाडिया सुधी अथवा तो वदुमा वदू 15 जीवस सुधी प्रिजर्व करी सकाय छे बिजानामरे लॉंग्टम कोल्ड स्टोरेज मतले अपके 6-8 मैना सुधी 7 जीवस ती माडीने 6-8 मैना सुधी राखवाम आवे एवा कोल्स्टोरेज ने लॉंग्टरम कोल्स्टोरेज कहवा महाँ आवे छे लॉंग्टरम कोल्स्टोरेज नो उप्योग व्यापारिक दुरने करवा महाँ आवे छे तेनों समय खाद्य वस्तुवों पर आधा राखे छे तेमा खाध्य वस्तों ने 7 वस्ती माड़ी ने 6-8 मिना सुधी राखवा माँ आवे छे तद उप्रांद मास ने आनाधी पाण वदारे लामा समय सुधी राखी सकाए छे जे त्रीजा मतलब फ्रोजोन कोल स्टोरेज मतलब जे कहीं पदार्थ होए और फ्रोजोन कर देवा माँ आवे जड़ब थी बगडी जता खाध्य पदार्थ होने उप्रोक्त कोल स्टोरेज ना तापमान करता बाण निचा ताप माने ठंडा राखवा माटे त्याने फ्रोजोन कोल्स्टोरेद मा राखवा मा आवे छे कोल्स्टोरेज टेंपरेचर अले कोल्स्टोरेद ना ताप क्रमों लबके कोठा मादर साया मुझब जे एने प्रिजर करवा माटे जे कि आपने जे वस्तू छे खादे पदार्थो जे बाई की द्राक्षे ने 30-40 फेरनीट, अंजिल ने 40-45 फेरनीट, अनानस ने 40-45 फेरनीट, बटाटा 34-38 फेरनीट, खजूर ने 40-45 गाजर ने 34-36 फेरनीट, तरबुज ने 34-38 फेरनीट शुदीना टैपमाने प्रिजर्व करी शकाये छे नारंगी 35-38 फेरनीट, माकान 38-44 फेरनीट, पनीर 36-44 फेरनीट, इंडा 28-30 फेरनीट, दारू 44-45 फेरनीट, दूद 44-45 फेरनीट, आइस्क्रीम 32-44 फेरनीट लिम्बू छे तेने 32-35 फेरनीट, डूदी 34-44 फेरनीट, केडा 34-36 फेरनीट, आने सुखा फडोचे 37-44 फेरनीट, शुदी तापमाने प्रिजर्व करवामा आवे छे मूर्गी 15-30 फेरनीट, ताजी मच्छी 25-30 फेरनीट, सुखी मच्छी 35-40 फेरनीट, आने फूल छे ते 38-30 फेरनीट टेंपरेचर रे बिजर करवामा आवे छे एत प्रमाने, परसंटेजव मोईस्चर कंटेनीट, फ्रेश, वेजिटेबल, फ्रूट्स, और मीट, आपड़े टेंपरेचर नो रेंज जोई ए वीरी ते, आपड़े जे कई फड़ फड़ादी छे, मीट छे तेने प्रिजर करवामाटे भेजनू पन प्रमान, खुबज म 72%, टमेटा मा 94%, सफर जन मा 83%, द्राक्स मा 90%, लिम्बुने 89%, आरेच रखवामा आवेज नारंगी 87%, मर्गी मा 65%, मेंटेन करवामा आवेज चीहनू मा आवेज फिप्टी सेवन बक्रानू मा 65%, उंदूनू मा 69%, आम आ प्रमाने भेजना प्रमान रखवामा आवेज चे, ए उप्रान फ्रोजन फूट नू स्टोरेज टेंपरेचर माइनस 12.4 सेंटीग्रेट थी, माइनस 18 सेंटीग्रेट तापमान सुधी राखी सकाई चे, जैम के फ्रूट्स जूस चे, एक थी पांच दिवस, मर्लब स साचो उब है तो 12.4 डिग्रे राखवामा आवेज चे, छती आट दिवस राखू हए तो मैनस 15 सेंटीग्रेट राखवामा आवेज चे, अने 10 थी बार दिवस माटे राखवानू होए तो ए ए माइनस 18 सेंटीग्रेट सुधी टेमप्रेचरी मेंटेन करवामा आवेज दिवस माटे माइनस अड़ार सेंटिग्रेट टेंप्रेचर मेंटेन करवामा आवे छे ससलो इंडा वगेरे मर्गी वगेरे ने एक थी ब्या दिवस प्रिजर करवामा आवे छे एविज रीते डुकरनों मास माकाण पनील वगेरे ने 32 दिवस माटे माइनस बार पॉंट चार सेंटिग्रेट चार थी चा दिवस माटे माइनस पंदर डिग्रीज माइनस पंदर सेंटिग्रेट अने चा थी आर दिवस माटे माइनस अड़ार सेंटिग्रेट टेंप्रेचर म मेंटेन करवामा आवे छे राध्यलू मास मच्छी 21 दिवस माटे माइनस 12.4 सेंटिग्रेड राखवामा आवे छे इक्ति ब्या दिवास प्रिजर करवा माटे माइनस 12.4 centigrade अने 22.3 दिवास माटे माइनस 15.15 centigrade अने 22.4 दिवास माटे माइनस 18 centigrade टेंपरेचर मेंटेन करवा मा आवे छे थेंक यू